सिराज की कसम खाकर मैदान में उतरे अफ्रीका के गेंदबाज 10 मिनट में श्रीलंका को कर दिया बर्बाद। 77 के टारगेट पर हुआ बवाल, श्रीलंका को मिली शर्मनाक हार। एनरिक नोकिया में आ गई सिराज की आत्मा, धोनी के चेले ने भी उड़ाई श्रीलंका की धज्जियाँ। फिर लंका के गेंदबाजों ने दिया मुंहतोड़ जवाब, अटक गई थी दोनों टीमों की सांस। इधर वर्ल्ड कप के बीच महेंद्र सिंह धोनी के जिगरी दोस्त ने कर दिया संन्यास का ऐलान। भारतीय टीम को लगा बड़ा झटका, भावुक हो गए रोहित और विराट। T20 worldcup का चौथा मैच न्यूयॉर्क के नासाउ cricket स्टेडियम में साउथ अफ्रीका के शेर श्रीलंका का सामना करने आए थे। जब श्रीलंका ने टॉस जीतकर पहले बल्लेबाजी का फैसला किया, तब कप्तान हसरंगा को अंदाजा भी नहीं था साउथ अफ्रीका के गेंदबाज कितनी तबाही मचाने वाले हैं। पहले आपको 25 सेकंड में मैच की कहानी दिखाते हैं, इसके बाद TeamIndia के उस दिग्गज पर आएँगे जिसने आज धोनी के अंदाज में संन्यास का ऐलान कर दिया। श्रीलंका की ओपनिंग में आए निशांका तीन रन के स्कोर पर विकेट दे गए। इसके बाद कुशल मेंडिस ने 19 रन बनाए और कामिंदु मेंडिस ने 11 रन बनाकर विकेट दे दिया। हसरंगा और समर विक्रमा तो खाता भी नहीं खोल पाए। पावर प्ले में श्रीलंका सिर्फ 24 रन बना पाई थी। लंका के सात बल्लेबाज तो ढाई का आंकड़ा भी नहीं छू पाए। एनरिक नोकिया ने चार विकेट लेकर लंका की कमर तोड़ दी। केशव महाराज ने भी दो विकेट लिए और रबाडा को भी दो विकेट मिले। श्रीलंका की पूरी टीम 77 रन बनाकर ऑल आउट हो गई। T20 cricket के इतिहास में श्रीलंका ने अपना सबसे छोटा स्कोर बनाया। नासाउ स्टेडियम के पिच पर सभी बल्लेबाज संघर्ष करते रहे। इसके बाद साउथ अफ्रीका की ओपनिंग जोड़ी मैदान में आती है। अफ्रीका को लगा था पावर प्ले के अंदर ही आसानी से जीत हासिल करेंगे, लेकिन असली कहानी अभी बाकी थी। लंका के गेंदबाज भी पलटवार करने के लिए तैयार बैठे थे। सबसे पहले नुआन तुषारा ने चार रन के निजी स्कोर पर रीजा हेंड्रिक्स को पवेलियन लौटा दिया। इसके बाद एडन मार्करम बारह रन बनाकर शनाका को विकेट दे गए। पावर प्ले में साउथ अफ्रीका का स्कोर भी सिर्फ 27 रन ही था। मैच कांटे पर था, लेकिन विकेट कीपर कुशल मेंडिस की दो गलतियों ने श्रीलंका को मैच से दूर कर दिया। कुशल मेंडिस ने ट्रिस्टन स्टब्स और क्विंटन डिकॉक दोनों की कैच छोड़ी थी। इसके बाद अफ्रीका के बल्लेबाज टेस्ट खेलते रहे और मैच के करीब जाते रहे। अंत में संघर्ष के बाद हेनरिक क्लासेन ने साउथ अफ्रीका को 19 रन की पारी खेलकर आसानी से मैच जिता दिया। इधर साउथ अफ्रीका को जीत मिली, उधर TeamIndia की टेंशन बढ़ गई। TeamIndia को इसी पिच पर अपने तीन मुकाबले खेलने हैं और नासाउ स्टेडियम की ये पिच बेहद खतरनाक है। कोई गेंद नीची रहती है तो कोई गेंद ऊपर जाती है। ड्रॉप इन पिच पर बल्लेबाजों की साँसें रुक गई हैं और गेंदबाजों की चांदी हो रही है। TeamIndia को पूरी रणनीति के साथ इस मैदान में उतरना होगा। जिस वक्त न्यूयॉर्क में श्रीलंका हार रही थी, उसी वक्त पर भारत में TeamIndia का दिग्गज खिलाड़ी संन्यास का ऐलान कर रहा था। महेंद्र सिंह धोनी का करीबी, जिसे एक वक्त पर भारत का गोल्डन हैंड कहा जाता था, उसी केदार जाधव ने आज धोनी के अंदाज में संन्यास का ऐलान कर दिया। केदार जाधव ने लिखा, आज तीन बजे के बाद से मुझे रिटायर माना जाए। केदार जाधव ने TeamIndia के लिए तिहत्तर मुकाबले खेले और तैंतालीस की औसत से तेरह सौ नवासी रन बनाए। केदार जाधव 2019 के वनडे वर्ल्ड कप में TeamIndia में शामिल थे और धोनी के करीबी माने जाते थे। पिछले साल केदार जाधव ने आरसीबी के लिए आईपीएल भी खेला था। फ़िलहाल केदार जाधव ने सभी फॉर्मेट से cricket को अलविदा कह दिया है। उधर श्रीलंका की हार ने TeamIndia को टेंशन में डाल दिया है, क्योंकि नासाउ स्टेडियम की पिच कोई भी रंग दिखा सकती है और मैच का नतीजा कभी भी पलट सकता है। TeamIndia फ़िलहाल न्यूयॉर्क में प्रैक्टिस कर रही है और 40 घंटे बाद आयरलैंड के सामने अपना पहला मुकाबला खेलेगी। श्रीलंका की हार पर आपकी क्या राय है, कमेंट करिए और वीडियो को दोस्तों तक शेयर कीजिए।